पीएम मोदी की डिग्री मांगे जाने के मामले में आया हाई कोर्ट का फैसला, अरविंद केजरीवाल पर लगाया जुर्माना। प्रधानमंत्री की डिग्री जाने के मामले में गुजरात हाई कोर्ट ने शुक्रवार को अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि पीएमओ को उनकी ग्रेजुएशन की डिग्री प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता नहीं है। दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को कोर्ट से फिर मिला झटका। दिल्ली आबकारी नीति मामले में गिरफ़्तार दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को कोर्ट से झटका लगा है। कोर्ट ने शुक्रवार को सीबीआई की तरफ़ से दर्ज मामले में उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जारी किया मैट्रिक रिज़ल्ट। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक रिज़ल्ट जारी कर दिया है। इस बार शेखपुरा के लाल मोहम्मद रुमान अशरफ ने बाजी मारी है। वह बिहार बोर्ड के टॉपर बने हैं। मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि बिहार का टॉपर बनकर काफ़ी खुशी मिल रही है। फिर दिखेगा सलमान का जलवा। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान अपनी नई फ़िल्म किसी का भाई, किसी की जान को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। ये मूवी बहुत जल्द सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। अब इस मूवी का लेटेस्ट गाना बतुकम्मा रिलीज़ कर दिया गया है, जिसमें पूरी स्टार कास्ट नज़र आ रही है। वहीं video सॉन्ग में सलमान खान के लुक को फैंस ने काफ़ी पसंद किया है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर कटघरे में। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप चुनाव से ठीक पहले मुश्किलों में घिरते हुए नज़र आ रहे हैं। ट्रंप ने पॉर्न स्टार स्टॉर्मी डैनियल्स को बड़ी रकम देने के लिए आपराधिक आरोपों का सामना कर रहे हैं। यह मामला 2016 में हुए अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव से पहले का है। इसी मामले में ट्रंप मंगलवार को कोर्ट में पेश हो सकते हैं। Indian T twenty league opening ceremony में रश्मिका और तमन्ना ने बिखेरा जलवा। इंडियन टी ट्वेंटी लीग का आगाज़ हो चुका है। इसी के साथ ही टूर्नामेंट का पहला मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। T twenty league opening ceremony में रश्मिका और तमन्ना ने बिखेरा जलवा। इंडियन टी ट्वेंटी लीग का आगाज़ हो चुका है। इसी के साथ ही टूर्नामेंट का पहला मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जा रहा है। रामनवमी के बाद फिर कुछ जगहों पर भड़की हिंसा। रामनवमी के अवसर पर शोभा यात्रा के दौरान पश्चिम बंगाल के हावड़ा में हिंसा भड़क गई थी। इसमें दो गुट के लोग आमने सामने आ गए थे और जमकर पत्थरबाजी और आगजनी हुई थी। शुक्रवार को एक बार फिर तनाव की स्थिति बनी हुई थी। इसको लेकर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि हिंसा भड़काने वाले लोग हिंदू नहीं थे, उन्हें बाहर से लाया गया था। नीता मुकेश अंबानी कल्चरल सेंटर हुआ शुरू। नीता मुकेश अंबानी कल्चरल सेंटर का शुक्रवार को उद्घाटन हुआ। उद्घाटन के मौके पर पूरे तीन दिन का ब्लॉकबस्टर शो होगा। इसमें देश विदेश के कलाकारों, बॉलीवुड और हॉलीवुड के हस्तियाँ शामिल होंगी।
दिल्ली में एक ही घर में छह लोगों की मौत। दिल्ली के शास्त्री पार्क इलाके में शुक्रवार को मच्छर जलाने वाले कॉइल के धुएं से दम घुटने के कारण छह लोगों की मौत हो गई है। पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है। बिहार के सासाराम में आगजनी के बाद धारा 144 लागू। गुजरात बंगाल के बाद अब बिहार में बवाल। सासाराम में पत्थरबाजी और आगजनी के बाद धारा 144 लागू कर दिया गया है।